नमस्कार वीआईपी इंडिया में आपका स्वागत है। आज के हिंदी ऑडियो आर्टिकल में बीटीसी शिक्षा दिग्दर्शन तृतीय सेमेस्टर से शैक्षिक मूल्यांकन क्रियात्मक शोध एवं नवाचार विषय से अध्याय दो, मूल्यांकन की आवश्यकता एवं महत्व। चैप्टर का नाम है। तो इसमें सबसे पहले जान लेते हैं मूल्यांकन की आवश्यकता क्यों पड़ी और क्यों महत्व है। बालक को स्वयं अपनी कमजोरी या सीखने की संबंधित कठिनाइयाँ एवं दुर्बलताओं की जानकारी मूल्यांकन के उपकरणों द्वारा ज्ञात हो जाती है। वह तदनुरूप अपने को वांछित सुधार लाने का प्रयास करता है। ऐसे ही ऑडियो आर्टिकल सुनने हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मापन एवं मूल्यांकन शैक्षिक प्रक्रिया में अत्यंत उपयोगी एवं महत्वपूर्ण है, क्योंकि इससे शिक्षणोपरांत अधिगमकर्ता यानी छात्र की उपलब्धि की जानकारी प्राप्त होती है। शैक्षिक, व्यावसायिक एवं व्यक्तिगत निर्देशन में मापन एवं मूल्यांकन के उपकरणों की विशेष उपयोगिता स्पष्ट होती है। इसके द्वारा छात्र के विभिन्न विषयों की कमजोरी मालूम हो जाती है। इस कमजोरी को दूर करने के लिए शिक्षक उपचारात्मक शिक्षण की व्यवस्था करता है। मापन एवं मूल्यांकन द्वारा शिक्षक अपनी शिक्षण विधियों तथा शिक्षण योजना की उपयोगिता की जानकारी प्राप्त कर लेता है। शिक्षण विधियों का मूल्यांकन करने के उपरांत शिक्षक आवश्यकता अनुसार उसमें वांछित परिवर्तन या परिमार्जन कर लेता है। मूल्यांकन एवं मापन के उपकरणों द्वारा छात्र अधिगमकर्ता की उपलब्धि की जानकारी उसे हो जाती है। अच्छी सफलता प्राप्त करने के बाद वह प्रेरित होकर अपने मुख्य लक्ष्य की ओर अग्रसर हो जाता है। मूल्यांकन एवं मापन द्वारा छात्र सीखने वाले की व्यक्तिगत भिन्नता का ज्ञान हो जाता है तथा छात्र की योग्यता, बुद्धि, अभिक्षमता, रुचि, व्यक्तित्व के अनुसार शिक्षा की व्यवस्था की जा सकती है। व्यावसायिक शिक्षण की कक्षाओं में प्रवेश के समय अभ्यर्थियों को चयन हेतु मापन एवं मूल्यांकन की उपकरणों यथा बुद्धि परीक्षण, व्यक्तित्व प्रश्नावली, अभिक्षमता परीक्षण आदि की विशेष महत्व होती है। लास्ट है छात्रों की कक्षा उन्नति प्रदान करते समय मापन एवं मूल्यांकन की विशेष महत्व होती है। तो यह है मूल्यांकन की आवश्यकता तथा इसका महत्व। आगे जान लेते हैं मूल्यांकन की प्रशासनिक आवश्यकता क्यों है। मूल्यांकन की प्रशासनिक अवस्था आधुनिक समय में जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में प्रशासनिक कार्यों में मूल्यांकन की आवश्यकता होती है। जैसे विद्यालय में छात्रों को प्रवेश देते समय, इंजीनियरिंग, चिकित्सा यानी मेडिकल, शिक्षक परीक्षण जैसे बीएड, बीटीसी, महाविद्यालयों में प्रवेश करने, औद्योगिक कर्मचारियों की भर्ती करने, सरकारी कर्मचारियों तथा अधिकारियों की चयन करने तथा बैंक के कर्मचारियों का चयन करने के लिए विभिन्न प्रवेश परीक्षाओं की प्रतियोगिता परीक्षाओं की आवश्यकता करना पड़ता है। इसके अतिरिक्त पठन पाठन के उपरांत छात्र छात्राओं की उपलब्धियों का मूल्यांकन करना पड़ता है। इन सभी प्रकार की परीक्षाओं एवं उपलब्धि मूल्यांकन के लिए हमें उपलब्धि परीक्षण का उपयोग या प्रयोग करना पड़ता है। इस प्रकार उपलब्धि परीक्षण का उपयोग एक अध्यापक, शिक्षा शास्त्री, मनोवैज्ञानिक तक ही सीमित न होकर चिकित्सा शास्त्री, अनुसंधानकर्ता, सैनिक अधिकारी तथा शिक्षक के अधिकारियों तक प्रचलित है। यहाँ हम संक्षेप के कुछ प्रमुख उपयोग पर प्रकाश डालेंगे, जो इस प्रकार है। शैक्षिक स्तर की जांच करना, विभिन्न कक्षाओं में प्रवेश, औद्योगिक प्रतिष्ठानों तथा सरकारी सेवाओं में कर्मचारियों का चयन, वर्गीकरण एवं नियुक्ति करने में प्रयोग, शैक्षिक एवं व्यावसायिक निर्देशन, व्यक्तिगत एवं उपचारात्मक शिक्षण, अध्यापक एवं शिक्षण पद्धतियों का मूल्यांकन, शिक्षण में सुविधा, छात्रों को अभिप्रेरणा, विद्यालय के प्रशासनिक अधिकारियों एवं पर्यवेक्षकों के लिए उपयोगी, छात्रों के समायोजन में सहायक। छात्रों के लिए मूल्यांकन की आवश्यकता क्यों पड़ी, ये भी जान लेते हैं। छात्रों के लिए मूल्यांकन की आवश्यकता पड़ी जो इस प्रकार है। छात्र को अपनी अच्छाई व कमियों का ज्ञान हो जाता है उनके मूल्यांकन से। छात्रों को यह ज्ञात हो जाता है कि उसकी योग्यता में कैसा सुधार हो रहा है मूल्यांकन द्वारा। मूल्यांकन द्वारा छात्र में समय तत्परता के गुण का विकास होता है। मूल्यांकन द्वारा छात्र को अपनी प्रगति की जानकारी हो जाती है। मूल्यांकन द्वारा छात्र में स्पर्धा की भावना का उदय होता है। मूल्यांकन के आधार पर छात्र पुरस्कार प्राप्त करने की योग्य हो जाते हैं। छात्र में आत्मसंतोष एवं आत्मविश्वास के गुणों का निर्माण होता है मूल्यांकन द्वारा। मूल्यांकन के द्वारा प्रत्येक छात्र के विषय में पर्याप्त जानकारी प्राप्त की जा सकती है। मूल्यांकन छात्र की यह जानने की सहायक प्रदान करता है कि उसे अपने व्यवहार को किस प्रकार विकसित एवं परिवर्तन करना चाहिए। आगे जान लेते हैं परीक्षा सुधार हेतु मूल्यांकन की भूमिका के बारे में। तो परीक्षा सुधार हेतु मूल्यांकन की भूमिका मापन का उद्देश्य विद्यार्थियों के अर्जित ज्ञान का मूल्यांकन करना ही नहीं, वरन इसका लक्ष्य परीक्षण परीक्षा प्रणाली में सुधार करना भी है। इन दोनों लक्ष्यों की पूर्ति तभी हो सकती है जब हम उस सारे ज्ञान की जांच कर लें जो छात्रों को पढ़ाया गया है, तथा जो ज्ञान जांचना होता है उसे भी भली प्रकार पढ़ना अध्यापक का कर्तव्य होता है। दूसरे शब्दों में परीक्षा लेने से पूर्व हमें यह स्पष्ट होना चाहिए कि हमें परीक्षा का क्षेत्र कहाँ तक सीमित रखना है, बालकों को कितना ज्ञान दिया जा चुका है तथा किस रूप में दिया गया है, बालकों को कौन कौन से व्यवहारिक परिवर्तन किए जा चुके हैं जो उनकी प्रगति के सूचक हैं।
इत्यादि वगैरह। परीक्षा के माध्यम से यह सुनिश्चित किया जाता है कि बालकों में अपेक्षित व्यवहारिक परिवर्तन हुई भी है अथवा नहीं हुई है। यदि हुए हैं तो किस सीमा तक, और अगर नहीं हो पाया है तो क्यों? चूँकि शिक्षा का एकमात्र उद्देश्य बालक के व्यवहार में परिवर्तन लाना होता है, इस दृष्टि से उसके व्यवहार एकमात्र उद्देश्य बालक के व्यवहार में परिवर्तन लाना होता है। इस दृष्टि से उसके व्यवहार में ऐसे परिवर्तन लाए जाएँ जो उसके स्वयं की तथा समाज की दृष्टि से उपयोगी हो। साथ ही उसे सीखने के अनुभव भी व्यवस्थित क्रम में प्रदान किए जाएँ। इसके विपरीत यदि उन्हें उचित अनुभव सुनिश्चित समुचित ढंग से प्रदान नहीं किए जाते, तब हमारी परीक्षा का औचित्य ही समाप्त हो जाता है। आगे हम जान लेते हैं शिक्षक के लिए मूल्यांकन की क्या आवश्यकता है। शिक्षक के लिए मूल्यांकन की आवश्यकता के पक्ष में निम्न तर्क उपस्थित किए जा सकते हैं। मूल्यांकन के द्वारा शिक्षक को अपनी शिक्षा की योजना, शिक्षण की विधियाँ, शिक्षण के उपकरणों की सफलता एवं असफलता का ज्ञान होता है। शिक्षक को शिक्षा के क्षेत्रों की प्राप्ति या अप्राप्ति का स्पष्ट बोध होता है। शिक्षक इस बात को ज्ञात कर सकता है कि उसकी शिक्षण विधियाँ कितनी उपयुक्त है। शिक्षक को छात्र की उपलब्धि का ज्ञान होता है। शिक्षक को छात्रों की सहायता करने का अवसर प्राप्त होता है। आगे जानते हैं सामाजिक दृष्टिकोण से मूल्यांकन की आवश्यकता क्यों है। सामाजिक दृष्टिकोण से मूल्यांकन की आवश्यकता क्यों है? समाज के लिए जिन कारणों से मूल्यांकन की आवश्यकता का अनुभव किया जाता है वे सामान्य रूप से निम्नांकित हैं। समाज को प्रचलित शिक्षा के स्तर पर ज्ञान होता है। समाज शिक्षा के स्तर को उठाने का प्रयास कर सकता है। मूल्यांकन से किसी देश का समाज की प्रगति का ज्ञान होता है, क्योंकि प्रगति साहित्यिक, वैज्ञानिक एवं प्रौद्योगिक क्षेत्र से ज्ञात होती है तथा सबका आधार शिक्षा व्यवस्था है। मूल्यांकन द्वारा यह ज्ञात होता है कि शिक्षा के स्वरूप, उद्देश्यों एवं पाठ्यक्रमों में समाज का कितना प्रभाव है। मूल्यांकन द्वारा यह ज्ञात होता है कि छात्र की अभिवृत्तियाँ, रुचियों, शारीरिक कुशलताएँ आदि समाज के हित में है अथवा नहीं है। उपयुक्त विवेचना से यह निष्कर्ष निकलता है कि मूल्यांकन की बहुत महत्व है तथा यह बहुत आवश्यक है। मूल्यांकन समय समय पर छात्र, शिक्षक, अभिभावक एवं समाज की सहायता करता है। मापन एवं मूल्यांकन को अंतर स्पष्ट कीजिए। तो मापन एवं मूल्यांकन के अंतर इस प्रकार है। पहले मापन बोलेंगे, फिर मूल्यांकन बोलेंगे, दोनों में अंतर क्या चीज़ है। मापन किसे कहते हैं और मूल्यांकन किसे कहते हैं। मापन को इंग्लिश में मेजरमेंट कहते हैं, मूल्यांकन को इवैल्यूएशन कहते हैं इंग्लिश में। तो पहले मापन के बारे में बात करेंगे, फिर मूल्यांकन के बारे में बात करेंगे।
तो मापन का क्षेत्र संकुचित है और मूल्यांकन का क्षेत्र व्यापक है। मापन एक सामान्य शब्द है, मूल्यांकन एक तकनीकी शब्द है। मापन एक साधन है, मूल्यांकन अपने आप में एक साध्य है। मापन किसी भी छात्र के संबंध में स्पष्ट धारणा व्यक्त नहीं करता है। मूल्यांकन के बाद किसी भी व्यक्ति के संबंध में स्पष्ट धारणा बनाई जा सकती है। मापन का कार्य साक्ष्यों का एकत्रित है। मूल्यांकन का कार्य साक्ष्यों के आधार पर निष्कर्ष निकालना है। मापन में अधिक धन एवं श्रम की आवश्यकता नहीं होती। मूल्यांकन के लिए अधिक धन एवं श्रम की आवश्यकता होती है। मापन पाठ्य वस्तु केंद्रित होती है, मूल्यांकन उद्देश्य केंद्रित होती है। मापन शिक्षा एक अभिन्न अंग नहीं हो सकता, मूल्यांकन शिक्षा एक अभिन्न अंग है। मापन किसी भी समय किया जा सकता है, मूल्यांकन मापन के बाद ही किया जा सकता है। मापन के आधार पर भविष्यवाणी सतर्कता के आधार पर नहीं की जा सकती, मूल्यांकन के आधार पर भविष्यवाणी सतर्कता के आधार पर की जा सकती है। तो आपको समझ में आ गया होगा मापन एवं मूल्यांकन के बारे में क्या अंतर है। आगे जान लेते हैं परीक्षण एवं मापन का अंतर स्पष्ट कीजिए। सी बी गुड के अनुसार परीक्षण एक व्यापक शब्द है। यह शिक्षालय द्वारा शिक्षालय पद्धति में मूल्यांकन करने वाली प्रक्रियाओं को क्रम से लागू करने वाली किसी सुसंगठित योजना की ओर संकेत करता है। इसमें परीक्षाओं, प्रमुख तौर पर वस्तुनिष्ठ परीक्षाओं का चयन, प्रशासन, अंकन तथा व्याख्यान सम्मिलित रहती है। परीक्षण वह वस्तुनिष्ठ एवं मानवीकृत साधन है जिसके द्वारा संपूर्ण मानव व्यवहार के विभिन्न पक्षों, योग्यताओं, उपलब्धियों, क्षमताएँ, रुचि एवं व्यक्तिगत संबंधित विशेषताएँ का मात्रात्मक एवं गुणात्मक अध्ययन किया जा सकता है। परीक्षण को इंग्लिश में टेस्ट कहते हैं, मापन को पहले ही बता चुका हूँ मेजरमेंट कहते हैं। तो पहले परीक्षण के बारे में बात करें, जबकि परीक्षण के माध्यम से व्यक्ति विशेष के विषय में ज्ञान किया जा सकता है। मापन में किसी सामान्य प्रश्न का उत्तर देने का प्रयास किया जाता है। परीक्षण में परीक्षण का कार्य क्षेत्र संकुचित होता है। मापन का प्रयोग व्यापक रूप से विभिन्न मनोवैज्ञानिक शोधकर्ताओं शोध कार्यों में किया जाता है, जबकि परीक्षण का संबंध मानसिक तथा मनोवैज्ञानिक गुणों से होता है। मापन का संबंध केवल भौतिक गुणों से होता है। परीक्षण का प्रयोग स्वयं उपकरण के रूप में किया जाता है। मापन में भौतिक एवं मानसिक दोनों प्रकार के उपयोगों की आवश्यकता होती है। परीक्षण में विभिन्न प्रकार के पदों को मानवीकृत करके प्रयोग में लाया जाता है। मापन में वस्तुओं की नियमानुसार संख्यात्मक रूप से प्रदान कर परिभाषित किया जाता है।
अब आते हैं अति लघु प्रश्न में, मापन एवं मूल्यांकन शिक्षा प्रक्रिया की धुरी कैसे है, इसको स्पष्ट कीजिए। मापन एवं मूल्यांकन शिक्षा प्रक्रिया की धुरी यह समस्त शिक्षक प्रक्रिया यथा शैक्षिक उद्देश्य, शिक्षण विधियों, अधिगम, सीखने की स्थितियों, बालक एवं शिक्षक सभी का प्रत्येक स्तर पर निरंतर मूल्यांकन करता रहता है। शिक्षण प्रक्रिया में शैक्षिक उद्देश्य सीखने वाले जैसे बालक, सीखने वाले बालक की प्रारंभिक योग्यता शिक्षण विधियों तथा मूल्यांकन के बीच एक कड़ी बन जाती है। मूल्यांकन की शैक्षिक आवश्यकता किस किस की होती है? मूल्यांकन की आवश्यकता छात्र, शिक्षक, अभिभावक और समाज सभी के लिए होता है। मूल्यांकन की अभिभावक को क्या आवश्यकता है? अभिभावक के लिए मूल्यांकन की आवश्यकता निम्न प्रकार है, जो इस प्रकार स्वीकार किए जाते हैं। अभिभावक को अपने बच्चे की वास्तविक स्थिति का ज्ञान होता है। मूल्यांकन द्वारा प्राप्त प्रगति पत्र से अभिभावक को अपने बच्चों की योग्यता, रुचि, निष्पत्ति आदि गुणों का ज्ञान होता है। अभिभावक अपने बच्चे की कमियों की ज्ञात करके उन्हें दूर करने का प्रयास करते हैं। अभिभावक मूल्यांकन द्वारा अपने बच्चों की योग्यता का अनुरूप व्यवसाय का चयन कर सकते हैं। अभिभावक को अपने बच्चे का भविष्य उज्जवल बनाकर उसको सुख एवं संतोष का जीवन व्यतीत करने का अवसर प्राप्त होता है। आगे है जेम्स एमली के अनुसार मूल्यांकन की प्रमुख उद्देश्य या प्रयोजन क्या है? मूल्यांकन के मुख्य उद्देश्य या प्रयोजन को जेम्स एमली ने इस प्रकार स्पष्ट किया है। विद्यालय, कक्षा और स्वयं छात्रों द्वारा निर्धारित किए गए शैक्षिक लक्ष्यों की प्राप्ति में छात्र की प्रगति की जांच ही मूल्यांकन है। मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य या प्रयोजन छात्रों को अपने अधिगम यानी लर्निंग में पथ प्रदर्शित करता है और उसे सत्य की दिशा में आगे बढ़ने में सहायता देना है। लास्ट है ब्रेडफील्ड्स एवं मर्डोक के अनुसार मापन एवं मूल्यांकन में क्या अंतर है? ब्रेडफील्ड्स एवं मर्डोक के अनुसार मापन किसी घटना या तथ्य का प्रतीक यानी अंक निश्चित करने की प्रक्रिया है, जिससे कि उस घटना या तथ्य की वस्तु स्थिति संक्षिप्त एवं स्पष्ट रूप में व्यक्त की जा सके। मूल्यांकन में किसी घटना या तथ्य की प्रतीक निश्चित किया जाता है, जिससे किसी सामाजिक, सांस्कृतिक या वैज्ञानिक मापदंड के संदर्भ में उस घटना या तथ्य का मूल्य या कीमत ज्ञात की जा सके। धन्यवाद इस ऑडियो आर्टिकल को सुनने के लिए। ऐसे ही ऑडियो आर्टिकल सुनने हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।